सोशल मीडिया पर WhatsApp की नई प्राइवेसी policy ने तूफान ला दिया है। यूजर्स को समझ ही नहीं आ रहा कि WhatsApp आखिर क्या चाहता है। सबके फोन पर एक नोटिफिकेशन आ रहा है। अब तक आपके फोन पर भी ये नोटिफिकेशन आ गया होगा। यूजर्स को समझ ही नहीं आ रहा कि उनके पास दूसरा क्या विकल्प है, वह क्या कर सकते हैं। अगर आप भी इसी उलझन में हैं तो अब घबराने की कोई जरूरत नहीं। हम आपको बताएंगे कि यूजर्स के पास दूसरा क्या विकल्प है, WhatsApp की जगह ये किस प्लेटफॉर्म पर जाएं। साथ ही ये भी बताएंगे दूसरे प्लेटफॉर्म्स कितने सिक्योर हैं। नमस्कार, मैं Sarthak Arora और आप देख रहे हैं O News. WhatsApp की नई प्राइवेसी policy से WhatsApp के यूजर्स बेहद नाराज हैं, क्योंकि policy एक्सेप्ट करने के अलावा उनके पास कोई दूसरा विकल्प नहीं है। इसके लिए यूजर्स को 8 फरवरी 2021 तक का समय दिया गया है। यदि यूजर्स policy को एक्सेप्ट नहीं करते हैं तो उनका अकाउंट बंद हो सकता है। इस खबर को सुनकर WhatsApp के यूजर्स परेशान हैं, क्योंकि नई policy को एक्सेप्ट करके WhatsApp को इस्तेमाल करने का मतलब है कि आपका अपना phone number, banking transaction data, service related information, दूसरों से किस तरह इंटरैक्ट करते हैं ऐसी जानकारी, मोबाइल डिवाइस इंफॉर्मेशन और IP address, chats, video, audio आदि को WhatsApp को स्टोर करने की परमिशन दे रहा है। सिर्फ इतना ही नहीं, WhatsApp आपके डेटा को Facebook के साथ शेयर भी करेगा। यानी कि जिस WhatsApp को यूजर्स सबसे सुरक्षित समझते थे, अब उसी WhatsApp में कुछ भी सिक्योर और प्राइवेट नहीं रहा। WhatsApp सब कुछ देख सकता है और Facebook को दिखा भी सकता है। ऐसे में WhatsApp यूजर्स के बाद दूसरा विकल्प है कि वे अन्य सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स पर स्विच हो सकते हैं। सोशल मीडिया पर इसको लेकर जंग छिड़ी हुई है कि कौन सा सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म सबसे बेस्ट और सिक्योर है। इसी कड़ी में दुनिया के सबसे अमीर शख्स elon musk, जो टेस्ला के सीईओ भी हैं, उन्होंने एक ट्वीट करके WhatsApp यूजर्स को सुझाव दिया है कि यूजर्स को Signal App पर स्विच हो जाना चाहिए। दिलचस्प बात यह है कि elon musk का यह ट्वीट WhatsApp द्वारा अपनी प्राइवेसी policy में संशोधन की घोषणा के बाद आया है। नई प्राइवेसी policy में WhatsApp ने डेटा शेयरिंग के साथ WhatsApp और Facebook के एकीकरण की बात कही है। elon musk के ट्वीट के बाद गूगल प्ले स्टोर पर Signal App हैशटैग वन पर ट्रेंड करने लगा। यूजर्स तेजी से इस App पर शिफ्ट हो रहे हैं। WhatsApp versus Signal. Signal messaging app अपने प्राइवेसी फोकस्ड अप्रोच के कारण भी लोकप्रिय हो रहा है। इसका उपयोग दुनिया भर के सुरक्षा विशेषज्ञों, गोपनीय शोधकर्ताओं, शिक्षाविदों और अन्य लोगों द्वारा व्यापक रूप से किया जाता है। तकनीकी विज्ञान के गलियारों में आम धारणे और दावे रहे हैं कि Signal WhatsApp की तुलना में अधिक सुरक्षित है।
इस बात की एप्पल का नया प्राइवेसी लेबल भी करता है। जो लोग इसके बारे में नहीं जानते हैं, उनको बता दें कि ऐप डेवलपर्स को एप्पल से इन लेबलों को प्राप्त करना आवश्यक होता है, ताकि यह पता चले कि प्लेटफॉर्म द्वारा क्या डेटा एकत्रित किया जा रहा है। साथ में यह भी बताया जा सकता है कि इसका उपयोग कैसे करना जा रहा है। हमें इसके लिए एप्पल को thanks करना चाहिए। आप अपने स्क्रीन पर इस फोटो को देखें। इसमें आप देख सकते हैं कि अलग-अलग सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स आपसे क्या-क्या जानकारी एकत्रित कर रहे हैं। आप देख सकते हैं कि WhatsApp, Instagram, Facebook, स्नैपचैट आदि की तुलना में Signal यूजर्स की कोई भी जानकारी इकट्ठी नहीं कर रहा है। Signal को केवल रजिस्ट्रेशन के लिए आपके फोन नंबर की आवश्यकता होती है, लेकिन इसे भी सीधे आपकी पहचान से नहीं जोड़ा जाता है। यदि आप ऐप स्टोर पर ऐप की जांच करते हैं तो यह बताता है कि आपके पास कोई डेटा लिंक नहीं है। हालांकि WhatsApp और Signal दोनों प्लेटफॉर्म्स के बीच एक और बड़ा अंतर यह है कि Signal खुला स्रोत है, जबकि WhatsApp नहीं है। अब बात कुछ अन्य सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स की भी कर लेते हैं जो WhatsApp का विकल्प बन सकते हैं। Telegram WhatsApp का एक संभावित विकल्प हो सकता है। WhatsApp की ही तरह अपने end to end encryption module के कारण Telegram काफी पॉपुलर हो गया। एंड टू एंड एन्क्रिप्शन का मतलब है कि मैसेज को केवल सेंडर और रिसीवर द्वारा ही देखा जा सकता है, थर्ड पार्टी मैसेज को नहीं देख सकती है। लेकिन Telegram के साथ अपनी प्रॉब्लम है, जिनमें से एक है पायरेसी। कुछ शरारती उपयोगकर्ता पायरेटेड फिल्मों को प्रसारित करने के लिए Telegram का इस्तेमाल करते हैं। Telegram अब तक इसको रोकने में सफल नहीं हुआ है। Telegram पर अवैध रूप से संगीत साझा किया जाता है। इस कारण Telegram म्यूजिक कंपनियों के रडार पर हमेशा बना रहता है। कुल मिलाकर Telegram WhatsApp का एक विकल्प हो सकता है, परंतु उसकी जगह नहीं ले सकता। अतीत में हमारे पास कुछ अच्छे विकल्प थे, जैसे वीचैट और हाइक, लेकिन इनमें से कोई भी शुरुआती प्रसिद्धि से आगे बढ़ने में कामयाब नहीं हो पाया। WhatsApp के साथ प्रतिस्पर्धा की संभावना तो छोड़ ही दीजिए। यूजर्स के लिए WhatsApp को छोड़ना इसलिए भी मुश्किल है क्योंकि WhatsApp इजी टू एक्सेसिबल है और लोगों के कई सालों की चैट हिस्ट्री WhatsApp पर मौजूद है, जिसको किसी और प्लेटफॉर्म पर एक्सपोर्ट करना या सेव करना बहुत मुश्किल है। WhatsApp लोगों के फैमिली का एक हिस्सा बन गया है। कुल मिलाकर देखा जाए तो WhatsApp का सबसे अच्छा विकल्प Signal ही दिखाई दे रहा है। Signal क्या है? आइए अब आपको बताते हैं कि Signal क्या है और कैसे काम करता है। WhatsApp की ही तरह Signal App भी end to end encryption protocol का उपयोग करता है। इस ऐप को Signal फाउंडेशन ने विश्व भर के यूजर्स से मिले डोनेशन से डेवलप किया है। Signal फाउंडेशन ने अपना नाम ऐप को दिया है, इसलिए ऐप का नाम भी Signal ही रखा गया है। Signal फाउंडेशन में WhatsApp के पूर्व सह संस्थापक ब्रायन एप्टकन भी शामिल हैं। Signal के 10 मिलियन यूजर्स पहले से ही हैं। ट्विटर के सीईओ जैक डॉर्सी भी इस ऐप को यूज करते हैं। कई देशों के सुरक्षा अधिकारी भी इस ऐप का इस्तेमाल कर रहे हैं।
Signal का मैसेजिंग सर्विस 2014 में लॉन्च होता है, लेकिन 2019 और 2020 में ये लोकप्रिय हो गया। जुलाई 2014 में रेड फोन और Tech सिक्योर को मर्ज करके Signal App को आईओएस के लिए लॉन्च किया गया। Signal पहला iOS end to end encryption free voice call service देने वाला App था। 2015 में Signal एंड्रॉयड के लिए भी उपलब्ध हो गया। ब्लैक लाइव्स मैटर प्रोटेस्ट के दौरान अमेरिका में यह खासा पॉपुलर हुआ। इसके पीछे एक कारण यह भी है कि ट्विटर के सीईओ जैक डॉर्सी ने एक ट्वीट करके लोगों को Signal मैसेंजर डाउनलोड करने का सुझाव दिया था। WhatsApp के यूजर्स को नई प्राइवेसी policy का नोटिफिकेशन आना शुरू हो गया है। यूजर्स तेजी से दूसरे सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स पर स्विच कर रहे हैं। हाल ही में Signal ने ट्विटर पर एक ट्वीट कर बताया कि ऐसा लगता है कि बहुत अधिक लोग Signal पर स्विच हो रहे हैं और नए उपयोगकर्ताओं के आन से बढ़ने वाले लोड को संभालने के लिए App अभी पूरी तरह से तैयार नहीं है। इस कारण यूजर आईडी बनाने के लिए लोगों को वेरिफिकेशन कोड सही समय पर नहीं मिल पा रहा है। हम इस समस्या को जल्द से जल्द दूर करने के लिए काम कर रहे हैं। Telegram के यूजर्स की संख्या में भी तेजी से बढ़ोतरी हो रही है। अब आपको समझ आ गया होगा कि कौन सा App सिक्योर है। लाइव अपडेट के लिए देखते रहिए O News.